नमस्कार, मैं हूं शंकर विश्वकर्मा और आप देख रहे हैं todaysstatement. दिल्ली या उससे सटे उत्तर प्रदेश के दो बड़े शहर नोएडा और ghaziabad में कई ऐसी कॉलोनियां हैं जिन्हें वहां की अथॉरिटी ने नहीं बसाया है, लेकिन वहां आज लाखों लोग रह रहे हैं। सरकार के लगभग सभी विभागों से उन्हें सहूलियत भी मिल रही है। यही नहीं, ऐसी कॉलोनियों में रहने वाले लोग अथॉरिटी द्वारा बनाई गई कॉलोनी में रहने वाले लोगों की तरह वाटर और हाउस टैक्स भी दे रहे हैं। लेकिन ghaziabad प्राधिकरण इन जैसी कॉलोनियों में बने कुछ मकानों को अवैध बताकर सील कर या फिर निर्माण करने वाले व्यक्ति के खिलाफ कार्रवाई कर अपने हिटलरशाही रवैये का परिचय दे रहा है। उधर ऐसी कॉलोनियों में रहने वाले लोग न सिर्फ अवैध शब्द से डरने लगे हैं, बल्कि निर्माणकर्ता को भी संदेह की नज़र से देखने लगे हैं। ghaziabad विकास प्राधिकरण के अधिकारियों के खिलाफ नारेबाजी करते ये वो लोग हैं जो रेजिडेंशियल ज़मीनों पर प्लॉटिंग या फिर फ्लैट बनाकर लोगों को सस्ते दर पर मकान या फ्लैट मुहैया कराते हैं। इनकी शिकायत है कि GDA के अधिकारी नाहक में उन्हें परेशान करते हैं। जब चाहे तब किसी न किसी कॉलोनी में जाकर किसी भी मकान को अवैध बता देते हैं, जबकि हकीकत यह है कि ghaziabad में ऐसी दर्जनों कॉलोनियां हैं जिन्हें GDA ने नहीं बसाया है, बावजूद उसके वहां लाखों लोग रह रहे हैं। उन कॉलोनियों में प्लाटिंग करने और फ्लैट बनाने वाले छोटे-छोटे बिल्डर आज दहशत में हैं। उनका रोजगार चौपट हो गया है। उनका काम ठप होने की वजह से हजारों लोगों का रोजगार छिन गया है।
उससे काफ़ी हद तक बहुत ज़्यादा नुकसान है। सभी वर्ग को नुकसान है, बिजनेसमैन को भी, लेबर क्लास को भी, ठेकेदार को, हर तरह से आदमी पैसे से फंसा हुआ है। जिसका जहाँ पैसा लग गया, जिसकी बिल्डिंग सील हो गई, इस बिल्डर ने आगे पेमेंट नहीं कर रहा किसी की, आगे लोन नहीं हो रहे, उनका माल नहीं बिक रहा, वो हमें पेमेंट नहीं कर रहे। करीबन करीबन आठ महीने से बिल्कुल दस परसेंट काम भी नहीं है और पैसा अलग फंसा पड़ा है सब जगह।
फ़र्क तो पड़ा ही है बहुत ज़्यादा काम फ्री होल्ड बंद होने से सारा ही काम रुक गया पूरा जो अपना चल रहा था सब कुछ रोज़ कम है पहले से।
परेशान बिल्डरों ने यहाँ के विधायकों और यहाँ के सांसद के सामने भी अपनी समस्याएं रखी, लेकिन उनकी समस्या ज्यों की त्यों बनी हुई है। बिल्डर इस बात से परेशान हैं कि उनके द्वारा बनाई गई कॉलोनियों में रहने वाले लोग हाउस और वाटर टैक्स भी देते हैं, बावजूद उन्हें अवैध कहकर क्यों डराया जाता है। बिल्डर GDA से यह भी जानना चाहते हैं कि जब ऐसी कॉलोनियों में प्लाटिंग होती है या फिर फ्लैट बनते हैं तभी उन पर कार्रवाई क्यों नहीं होती, बनने के बाद ही GDA क्यों कार्रवाई करने पहुंच जाता है।
वहाँ रहने वाले हैं वो भी एक भय के माहौल में रह रहे हैं। उन्हें लग रहा एक तो ये अवैध शब्द इतना ज़्यादा चलन में ला दिया प्राधिकरण ने या अधिकारियों ने कि वहाँ पर रहने वाले लोगों के अंदर भी एक डर समा गया है।
जिन कॉलोनियों को ghaziabad विकास प्राधिकरण अवैध बताता है, उसी कॉलोनी में सरकार के कई महकमे जैसे कि बिजली विभाग बिजली देता है, जिला आपूर्ति विभाग राशन कार्ड बनाता है। यही नहीं, नगर निगम इन्हें वार्ड के रूप में चिन्हित कर वहां की सड़कें भी बनवाता है।
टैक्स समान है, सुविधाएं भी समान है। सभी का Aadhaar card, voter card, vote, voter list में नाम, वो बिल्कुल एक समान है, कहीं कोई दिक्कत नहीं। ये तो अभी कहीं कोई एक भवन गिर गया था तो उसके लिए मान लो सौ लोग हैं, काम कर रहे, कोई एक गलत है तो उसका सभी को दंड दे दोगे।
ghaziabad विकास प्राधिकरण उन बिल्डरों द्वारा बनाई गई कॉलोनियों में बुलडोजर चलवाकर उन्हें भयभीत करता है, लेकिन GDA ने आज तक अपने कुछ कार्यों का लेखा जोखा जनता को नहीं दिया है। मसलन प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री आवास योजना को लेकर सरकार का यह दावा है कि ऐसे आवास नो प्रॉफिट नो लॉस के आधार पर चयन किए हुए लोगों को दिए जाते हैं। ghaziabad में भी प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री आवास के तहत सैकड़ों आवास बने होंगे, लेकिन GDA ने आज तक जनता को क्यों नहीं बताया कि मुख्यमंत्री आवास योजना और प्रधानमंत्री आवास योजना में प्रोजेक्ट में जो खर्चा आया है उसकी कीमत क्या है, उस प्रोजेक्ट का पूरा विवरण क्या है। GDA के किसी अधिकारी की हिम्मत नहीं है कि ghaziabad की उन सारी कॉलोनियों को तोड़ सके जिन्हें वो अवैध की संज्ञा देता है। ऐसे में मानवता के नाते कुछ लोगों के भले और हजारों लोगों के रोजगार के नाते एक ऐसी व्यवस्था तो बना ही सकता है जिससे लोगों को सस्ते मकान मिल जाए, जिसे सरकारें भी चाहती हैं, और उनमें काम कर रहे लोगों का रोजगार भी चलता रहे। उम्मीद की जानी चाहिए कि GDA के आला अधिकारी इस रिपोर्ट के बाद कुछ संज्ञान जरूर लेंगे।